हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Law's Study पर। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि इस चैनल की नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे और इस वीडियो को भी लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं।
आज की इस वीडियो में आप सभी को वाद इण्डियन मेडिकल एसोसिएशन बनाम वीपी शान्ता के बारे में बताने जा रहे हैं। इण्डियन मेडिकल एसोसिएशन बनाम वीपी शान्ता। भूमिका। यह प्रकरण उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा दो एक से संबंधित है। इस प्रकरण में उच्चतम न्यायालय के समक्ष मुख्य विचारणीय प्रश्न यह थे कि क क्या सेवा में कमी अथवा असावधानी से उपभोक्ता को कारित क्षति के लिए चिकित्सकों को उत्तरदायी ठहराया जा सकता है। ख क्या सेवा में कमी या त्रुटि विषयक उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के उपबंध चिकित्सालयों एवं प्राइवेट नर्सिंग होमों पर लागू होते हैं। ग क्या चिकित्सकों की लापरवाही से कारित क्षति के लिए उपभोक्ता प्रतिकर कंपनसेशन पाने के हकदार है। तथ्य अपीलार्थी इण्डियन मेडिकल एसोसिएशन की ओर से उच्चतम न्यायालय के समक्ष इस मामले में कई विचारणीय बिंदु उठाए गए, यथा एक सेवा क्या है, दो उपभोक्ता कौन है, तीन सेवा में कमी क्या है, चार क्या चिकित्सकों की सेवाएं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के प्रयोजनार्थ सेवा सर्विस में आती है, पाँच क्या चिकित्सकों की लापरवाही सेवा में कमी या त्रुटि की परिधि में आती है, छह क्या चिकित्सकों की लापरवाही के कारण कारित क्षति के लिए उपभोक्ता प्रतिकर पाने का हकदार है आदि। उच्चतम न्यायालय ने इन प्रश्नों के अवधारण के लिए सेवा, सेवा में कमी एवं उपभोक्ता की परिभाषा का अवलोकन किया। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में इनकी परिभाषाएं इस प्रकार दी गई है। सेवा धारा दो अना के अनुसार सेवा से किसी भी वर्णन की कोई सेवा अभिप्रेत है जो उसके प्रत्याशित प्रयोगकर्ताओं को उपलब्ध कराई जाती है और इसके अंतर्गत सम्मिलित है बैंककारी, वित्त पोषण, बीमा, परिवहन, प्रसंस्करण, विद्युत या अन्य ऊर्जा की आपूर्ति, बोर्डिंग, लॉजिंग, खानपान और आवास गृह निर्माण, मनोरंजन, आमोद प्रमोद या समाचारों या अन्य जानकारी पहुंचाने के संबंध में सुविधाओं का प्रबंध भी सम्मिलित है, किंतु इसके अंतर्गत निःशुल्क या व्यक्तिगत सेवा संविदा के अधीन सेवा का किया जाना सम्मिलित नहीं है। सेवा में कमी धारा दो छह के अनुसार कमी से कार्य की क्वालिटी, प्रकृति या रीति में कोई दोष, अपूर्णता, कमी या ऐसी अपर्याप्तता अभिप्रेत है जो तत्समय प्रवृत्त किसी विधि द्वारा या उसके अधीन बनाए रखे जाने के लिए अभिप्रेत है या जिसका ऐसी किसी सेवा के संबंध में किसी संविदा के अनुसरण में या अन्यथा किसी व्यक्ति द्वारा निष्पादित किए जाने का वचनबद्ध किया गया है। उपभोक्ता धारा दो घ के अनुसार उपभोक्ता से ऐसा कोई व्यक्ति अभिप्रेत है जो किसी प्रतिफल के लिए जिसका संदाय कर दिया गया है या वचन दिया गया है या भागता संदाय कर दिया गया है और भागता वचन दिया गया है या किसी आस्थगित संदाय पद्धति के अंतर्गत किसी माल का क्रय करता है। इसके अंतर्गत ऐसे किसी व्यक्ति से भिन्न ऐसे माल का कोई प्रयोगकर्ता भी है जो ऐसे प्रतिफल के लिए जिसका संदाय किया गया है या वचन दिया गया है या भागता संदाय किया गया है या वचन दिया गया है या आस्थगित संदाय पद्धति के अंतर्गत माल का क्रय करता है, जब ऐसा प्रयोग ऐसे व्यक्ति के अनुमोदन से किया जाता है। किंतु इसमें वो व्यक्ति सम्मिलित नहीं है जो ऐसे माल को पुनः विक्रय या किसी वाणिज्यिक प्रयोजन के लिए अभिप्राप्त करता है। अपीलार्थी के तर्क। इस मामले में अपीलार्थी की ओर से निम्नांकित तर्क प्रस्तुत किए गए। क. नर्सिंग होम या प्राइवेट चिकित्सक द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाएं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की परिधि में नहीं आती है, क्योंकि उनकी सेवाओं में यदि कोई कमी या त्रुटि पाई जाती है तो इण्डियन मेडिकल एसोसिएशन द्वारा दोषी चिकित्सकों के विरुद्ध दंडात्मक कार्यवाही की जाती है। ख. अधिनियम में कमी डेफिशिएंसी की जो परिभाषा दी गई है, नर्सिंग होम एवं प्राइवेट चिकित्सकों की सेवाएं ऐसी कमी में नहीं आती है। ग. उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के प्रावधान केवल तभी लागू होते हैं जब सेवा में कोई कमी प्रकट होती हो। चूंकि नर्सिंग होम एवं चिकित्सकों की सेवा में कभी कोई कमी प्रकट नहीं होती है, इसलिए इस अधिनियम के प्रावधान नर्सिंग होम एवं चिकित्सकों पर लागू नहीं होते हैं। राष्ट्रीय आयोग का निर्णय। दोनों पक्षों को सुनने के पश्चात राष्ट्रीय आयोग द्वारा यह भी निर्धारित किया गया कि सरकारी अस्पतालों से सेवाएं प्राप्त करने वाले व्यक्ति उपभोक्ता की परिभाषा में नहीं आते हैं क्योंकि उनमें प्रतिफल का अभाव होता है। सरकारी अस्पतालों की सेवाएं निःशुल्क होती है। इन अस्पतालों में लिया जाने वाला शुल्क कर टैक्स के रूप में होता है जो सार्वजनिक कोष में जमा किया जाता है। उच्चतम न्यायालय का निर्णय। उच्चतम न्यायालय द्वारा दोनों पक्षों के तर्कों पर गंभीरता से विचार एवं विभिन्न परिभाषाओं का अवलोकन किया गया। न्यायालय द्वारा यह भी निर्धारित किया गया कि नर्सिंग होम एवं प्राइवेट चिकित्सकों की सेवाएं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की परिधि में आती है और यदि इन सेवाओं में कोई कमी या त्रुटि पाई जाती है तो पीड़ित पक्षकार उपभोक्ता प्रतिका पाने का हकदार होता है।
विधि के सिद्धांत। इस मामले में उच्चतम न्यायालय द्वारा विधि के निम्नांकित सिद्धांत प्रतिपादित किए गए। एक, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में यथा परिभाषित सेवा, सेवा में कमी एवं उपभोक्ता के उपबंध नर्सिंग होम एवं प्राइवेट चिकित्सकों पर भी लागू होते हैं। दो, यदि चिकित्सकों की लापरवाही से उपभोक्ता को कोई क्षति कारित होती है तो ऐसा उपभोक्ता प्रतिकर कॉम्पनसेशन पाने का हकदार होता है। तीन, सरकारी अस्पतालों की सेवाएं निःशुल्क होने से उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की परिधि में नहीं आती हैं।
तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि इस चैनल की सभी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। Law's Study.